दोस्तों gtl इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज फिर से अपर सर्किट लग गया। स्टॉक लगातार दौड़ रहा है और आप ये देख सकते हो कि जो स्टॉक कुछ समय पहले डेढ़ रुपए के आसपास था वो सवा तीन रुपए तक पहुंच चुका है, यानी एक महीने से कम पीरियड में आपका जो इन्वेस्टमेंट है डबल से ज़्यादा हो चुका है। लेकिन ये दौड़ कब तक जारी रहेगी? क्या इसमें लोअर सर्किट भी लग सकते हैं? इस स्टॉक के अंदर आखिर चल क्या रहा है? क्या ये ऑपरेटर का एक ट्रैप है या फिर वाकई में इसके अंदर तेजी की संभावना बन रही है? अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। रिटेल इन्वेस्टर को इस समय क्या करना चाहिए इस स्टॉक के अंदर। अब क्वार्टर वन की भी तैयारी हो चुकी है और इसकी जानकारी एक्सचेंज को दी है gtl infra की तरफ से, और इसी वजह से SEBI के रूल्स के तहत Trading विंडो क्लोज करने की खबर भी आ चुकी है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि टेलीकॉम सेक्टर में आज अच्छी तेज़ी की संभावना भी बनी, क्योंकि सरकार ने नया स्पेक्ट्रम नीलाम किया, जिससे देखें तो इस सेक्टर की संबंधित कंपनियों को सबको फायदा होगा। gtl infra के पास टावर है तो उसको भी फायदा होगा और इसी वजह से भी थोड़ा सा माहौल पॉजिटिव बना। लेकिन यहाँ पे जो डील हो रही है वो क्या इशारा करी है, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी लगभग 11 बजे के आसपास का टाइम है। स्टॉक की शुरुआत देख सकते हो कि लगभग अपर सर्किट के आसपास हुई 3.25 पर, क्लोजिंग थी कल की 3.11 पर अपर सर्किट के साथ, और जो लो है वो 3.21 का है। यानी इसमें आप देख सकते हो कि स्टॉक के अंदर कुछ थोड़ी सी नीचे की तरफ स्टॉक जाता हुआ दिखाई दिया, लेकिन खरीदारी लगातार हो रही है। रिटेल इन्वेस्टर की स्पेशली यहाँ पे बहुत ज़्यादा भागीदारी बढ़ चुकी है और इस वजह से 3.26 पर अपर सर्किट लग गया। अब यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि अब जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है वो रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से हो रहा है। बड़े फंड हाउस फिलहाल इसमें इस समय एक्टिव नहीं दिख रहे। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर 2 पे आए, तो ये ज़बरदस्त वॉल्यूम जो बढ़ रहा है उसमें रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे बहुत भारी निवेश करे और रिस्क बहुत ज़्यादा बन रहा है, ये क्लियरली अब दिख रहा है। अब ये देख सकते हो स्टॉक 13 तारीख से लगातार दौड़ रहा है। 13 तारीख को यहाँ पे गिरावट हुई थी, उसके बाद में स्टॉक ने जो दौड़ना शुरू किया तो आप देख सकते हो कि इसमें एक तरफा तेजी बने, अपर सर्किट के ऊपर अपर सर्किट लगे और जो स्टॉक दो रुपये चालीस पैसे के आसपास था वो तीन रुपये छब्बीस पैसे तक पहुँच चुका है। और ये देख सकते हो कि बहुत कम समय स्टॉक ने बम्पर रिटर्न दिया है। अब आप देख सकते हो कि ये स्टॉक की जो दौड़ है ये आगे समझ में आएगा कि आखिर ये हो क्या रहा है। तो यहाँ पे पिछले एक महीने में 115% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है स्टॉक ने, जबकि यहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन इंडेक्स की बात करें उसमें 13.82% की तेज़ी बनी है और सेंसेक्स में 6.71% की तेज़ी बनी है। तो ज़बरदस्त रिटर्न दिया इसने, एक तरह से कह सकते हैं कि इसने मल्टी बैग रिटर्न दिया लोगों को, कम समय में इन्वेस्टमेंट डबल कर दिया है।
आज gtl infra में 4.81 परसेंट की तेजी, लगभग 5 परसेंट का अपर सर्किट लगा है। बीएसई टेलीकम्युनिकेशन में भी 1.51 परसेंट की ज़बरदस्त तेजी है और ये देख सकते हो कि काफ़ी बेहतर प्रदर्शन करता हुआ इस समय दिख रहा है। तो टेलीकम्युनिकेशन इंडेक्स भी अच्छा प्रदर्शन करा है, इसका भी फायदा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि इसमें एलआईसी ने बड़ा निवेश करके रखा हुआ है और इसी वजह से लोगों को थोड़ा सा भरोसा हो रहा है कि इस पेनी स्टॉक के अंदर 3.33 परसेंट की जो होल्डिंग है वो एलआईसी की है और उतनी ही लगभग होल्डिंग प्रमोटर के पास है। जितनी होल्डिंग प्रमोटर के पास है उतना एलआईसी ने निवेश करके रखा हुआ है। और इसके अलावा भी कुछ जो बैंक है उन्होंने भी बड़ा निवेश किया हुआ है, इसमें सरकारी बैंक भी है और प्राइवेट सेक्टर की बैंक भी है। तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के पास इसकी 12.07 परसेंट की बड़ी स्टेक है और इसके पीछे वजह है कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने कर्ज दे के रखा हुआ, इसके बदले में इक्विटी ली है, वरना 12 परसेंट की हिस्सेदारी पेनी स्टॉक में कोई बैंक नहीं रखेगी और वो भी सरकारी bank. Central bank of India की 7.36 परसेंट की होल्डिंग है। बैंक ऑफ बड़ौदा की 5.68 परसेंट की बड़ी होल्डिंग है। इंडियन ओवरसीज बैंक की 5.23 परसेंट की होल्डिंग है। और ये सारी की सारी बैंक देख सकते हो, केनरा बैंक हो या आईसीआईसीआई बैंक, इनकी भी होल्डिंग 4.05 परसेंट के आसपास है और 3.33 परसेंट की होल्डिंग आईसीआईसीआई बैंक है। इसमें ज़्यादा करके सारे के सारे सरकारी बैंक हैं जिन्होंने भारी निवेश किया हुआ है। तो ये क्लियरली आप देख सकते हो कि जो निवेश है वो एक्चुअल में उन्होंने जो कर्ज दिया उस कर्ज के बदले में इक्विटी ली हुई है। ये आपको ध्यान रखना है, ये कोई उन्होंने इन्वेस्टमेंट कमाने के लिए नहीं किया बैंकों ने, ये आपको खास ध्यान रखना है, रिस्क इसलिए है। और सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम है कि एलआईसी से भी कम इन्वेस्टमेंट यहाँ पे प्रमोटर का है। प्रमोटर का जो होल्डिंग है वो मात्र 3.28 परसेंट है और जबकि एलआईसी की 3.33 परसेंट की होल्डिंग है और इसीलिए ये सबसे बड़ा रिस्क है इसके लिए। फिलहाल stock five day, ten day, twenty day, fifty day, hundred day और टू हंड्रेड मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। और इसका जो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स है आर आई सी वो 88.76 पर है, जो ऊपर की ओर ट्रेड कर रहा है, जो स्टॉक में तेजी का संकेत दे रहा है। आर आई सी शून्य और हंड्रेड के बीच दोलन करता है। और देख सकते हो कि ऐसे अगर देखें तो परंपरागत रूप से यहाँ पे आर आई सी को 70 से ऊपर होने पर ओवरबोट माना जाता है और 30 से नीचे होने पर ओवरसोल्ड माना जाता है। तो ये देख सकते हो कि अभी फ़िलहाल तो ओवरबोट जोन में ये स्टॉक शेयर ने रिटर्न भी बहुत ज़बरदस्त दिया लोगों को। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, gtl infra ने एक्सचेंज को जानकारी दी है नोटिस के माध्यम से कि उन्होंने क्वार्टर वन की तैयारी कर ली है और इसके लिए वो Trading विंडो को क्लोज करने जा रहे हैं। तो देख सकते हो कि अब नए रिजल्ट की वजह से कंपनी अपनी Trading विंडो को क्लोज करेगी। तो एक जुलाई से इनसाइडर Trading के लिए Trading विंडो क्लोज हो जाएगी। और ये देख सकते हो कि इसके पीछे सबसे जो बड़ी वजह यह है कि जो इनसाइडर Trading होती है उसके लिए SEBI ने रूल्स बनाया कि जो भी कंपनी से संबंधित लोग हैं वो जब रिजल्ट एक बार बन जाता है उसके बाद में Trading नहीं कर पाएंगे, उनकी Trading को रोक दिया जाता है SEBI के रूल्स के तहत, क्योंकि उनको पता है कि रिजल्ट के अंदर पॉजिटिव और निगेटिव पहलू क्या है जिसका वो कहीं मिसयूज न कर ले। और इसी वजह से जो कंपनी के प्रमोटर है उन सब के लिए Trading विंडो क्लोज है।
इसके अलावा देखें जो बोर्ड के मेंबर्स हैं उनको भी ट्रेडिंग विंडो क्लोज कर दी गया, वो भी अब ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे। और जो एम्प्लॉयज है कंपनी के उनके लिए भी इनसाइडर ट्रेडिंग विंडो के तहत ट्रेडिंग विंडो क्लोज कर दी गई है। अब ये ट्रेडिंग विंडो तभी खुलेगी जब कंपनी अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर देगी। उस रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद 48 घंटे के बाद वो नॉर्मल ट्रेडिंग कर पाएंगे। तब तक के लिए जो कंपनी से संबंधित सबके लिए ट्रेडिंग विंडो को क्लोज किया गया है, ये SEBI के रूल्स के तहत। अब देख सकते हो कि पिछले रिजल्ट में भी लॉस लगातार बना हुआ है। अब लॉस में कितनी कमी आती है ये सोचने वाली बात है, क्योंकि डायरेक्ट प्रॉफिट में आने की तो संभावना फिलहाल नहीं है। रेवेन्यू कितना बढ़ता है उससे दशा और दिशा तय होगी। और इस समय जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि इसमें जो बड़े जो निवेशक जिन्होंने जम के खरीदारी की थी अब वो बिकवाली भी कर रहे हैं। आप देखें आज सुबह एक नौ बजकर पंद्रह मिनट पर जो डील हुई है तीन, थ्री पॉइंट टू फाइव की प्राइस से, उसमें करीब one crore fifty three lakh seventy six thousand शेयरों की किसी ने प्रॉफिट बुकिंग कर ली है। ये एक डील हुई है जो बिकवाली की है। सामने खरीदारी की नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ही थ्री पॉइंट टू सिक्स की प्राइस से sixty six lakh twenty two thousand शेयरों की ही हुई है। यानी जो लगातार करोड़ों शेयर खरीदे जा रहे थे अब वो रुक गए। आज जो सारी की सारी जो डील है वो छोटी छोटी है, इसका मतलब यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर इस समय ज़्यादा निवेश कर रहे हैं। बड़े फंड हाउस फिलहाल इसमें से हो सकता है कि निकले और ऐसे में फिर लोअर सर्किट लग सकते हैं। तो इसीलिए रिस्क बहुत ज़्यादा हो रहा है। ऐसे में आप अपने हिसाब से सोच समझ के ही इसके बारे में, अब निवेश के बारे में सोचें, क्योंकि इतनी फंडामेंटली मजबूत कंपनी नहीं है कि इसमें ज़्यादा निवेश किया जाएगा। हो सकता है कि ऑपरेटर इसको थोड़ा और खींच के ऊपर लेके जाए, क्योंकि ये प्योरली ऑपरेटर का गेम है, इसीलिए आपको इसमें बच के रहने की और ये आपकी सलाह है और आप अपने हिसाब से निर्णय तो ले ही सकते हैं। या आप देख सकते हो कि ये स्टॉक इस समय जो काम है टेलीकॉम सेक्टर से संबंधित कुछ खबरें निकले उसका भी असर देखने को मिला है, लेकिन ओवरऑल रिस्क बढ़ रहा है क्योंकि स्टॉक बहुत जल्द कम समय डबल से ज़्यादा हो चुका है। तो ऐसे में थोड़ा सा आपको प्रॉफिट बुक करने के बारे में सोचना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.